नमस्कार आप देख रहे हैं पब्लिक न्यूज टीवी पब्लिक न्यूज टीवी के डिन्म सो में आपका एक बार फिर स्वागत है आज हम बात कर रहे हैं कॉंग्रेस के नए अध्यक्ष की 24 साल बाद कॉंग्रेस को आज गैर कॉंग्रेस गांधी फैमली का एक अध्यक्ष मिल गया मल्लिकार जुन खड़ गे जो दलित बिरादरी से आते हैं वो कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष चुन लिए गये हैं 1998 के बाद पहली बार कॉंग्रेस अध्यक्ष के लिए मतदान हुआ 1998 में जब मतदान हुआ था उस समय सोनिया गांधी और जीतेंद्र प्रशाद दो लोग कंटेस्ट कर रहे थे सोनिया गांधी उसमें जीती थी इस बार मलिकार जुन खडगे और ससी ठरूर जोनों युवा तुर्क कहा जाता है ससी ठरूर को वो चुनाव मैदान में थे और मलिकार जुन खडगे को जो 6925 ओटों से उन्होंने अपने जो प्रतिदंदी थे ससी ठरूर उनको हराया ये पहली बार हो रहा है पार्टियां सारी है देश में राजनितिक दल है भारतिये जनता पार्टी है कॉंग्रेस है समाजवादी पार्टी है त्रिनमूल कॉंग्रेस है आम आदमी पार्टी है जिसकी दो इस्टेट में सरकार है सिव सेना है सरत पवार की पार्टी है एंसीपी लेकिन लंबे समय से किसी भी पार्टी में लोगतांत्रिक तरीके से चुनाओ नहीं हो रहा था अध्यक्षपत के लिए कॉंग्रेस ने अगर कहा जाए तो लीक से अलग हट करके काम किया है और इसका क्रेडिट राहूल गांधी को जता है क्योंकि राहुल गांधी को पिछले दो साल से जबसे उन्होंने अध्यक्ष पत्स से इस्तिफा दिया उसके बाद से लगातार कहा जा रहा है कि वो अध्यक्ष बने बट राहुल गांधी अध्यक्ष की कुरसी सम्हालने से मना कर रहे थे राहुल गांदी इस समय भारत जोड़ो यात्रा पर हैं और इस दौरान मतदान के जरीए बाकादे मतदान हुआ हर राज्य में मतदान हुआ दिल्ली में मतदान हुआ और उस मतदान में जो डेलिगेट्स हैं उन्होंने ओड दिया और ओड के जरीके मल्लिकार जुन खड़ ग वह हैं आपको पता होगा कि रास्ती अध्यक्ज के लिए राजस्तान के जो मुख्यมंत्री असोक गहलावत का नाम सबसे पहले चला था असोक गहलावत राश्ती अध्यक्ज बनेंगे लेकिन असोक गहलावत की कुछ जो पार्टी नेतित है जो सोनिया गांधी है उनसे कुछ तल्खी हो गई मुख्यमंत्री पत को ले करके उस तल्खी की वज़े से असुग गहलोत रास्टी अध्यक्ष के पत्सरेश से बाहर हो गए तब मलिका अरजुन खडगे जिने कहा जाता है कि वो गांधी फैमली के बहुत नस्दीक हैं और रिमोर गांधी फैमली के पास ही होगा अध्यक्ष का ऐसा कहा जा रहा है और पार्टी का लेकिन एक बार आपको राहुल गांधी के आज के बयान पर भी गौर करना चाहिए राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कहा कि अब खडगे जीताएं करें कि मुझे क्या करना है यह बहुत बड़ी बात रहुल गांधी ने कही है कि अब राष्टी अध्यक्ष खडगे जी हैं वो तेह करेंगे कि हमारी भूमिका क्या होगी मतलब रहुल गांधी की भूमिका क्या होगी यह खडगे जीताएं करेंगे यह इस बयान के कई मायने नि समँमान है लेकिन जो रिमोक कोंट्रोल है काका पांडेसक पार्टी का वो गांधी फैंली के पासी ह रहेगा है वजब अगर देखा जाए तो पार्टी का अध्यक्ष जिसन अमित साजी अध्यक्ष थ्याइब भरती जंदता पार्टी में राजनाश सिंग जी gestि अब नड़ा जी अध्यक्ष हैं दो साल का उनका कारेकाल अभी पूरा हुआ है फिर उन दो साल के लिए उनको उनका नॉमिनेशन बढ़ा दिया गया है लेकिन जो सबसे बड़ी नेता है वो है नरेंद्र मूदी नरेंद्र मूदी जो चाहते हैं भारती जन्ता पाटी में वही होता है इसी तरह से कॉंग्रेस में भी आज की तारिक में सबसे बड़े नेता है राहुल गांधी खड़ गे जी रास्टे ध्यक्ष बन गए हैं लेकिन चलेगी राहुल गांधी की ही और उनकी माता जी सोनिया गांधी की ये एक बड़ी बात निकल करके सामने आ रही है हलाकि इस इलक्सन में कई तरह के डिस्प्यूट भी खड़े हुए अभी आज ही जो उनके ससी थुरूर के जो इलक्सन एजेंट हैं सलमान सोज उन्होंने आरोप लगाया कि ओटिंग में उत्तर प्रदेश में धादली हुई है अब धादली हुई या नहीं हुई ये मैं नहीं कह सकता लेकिन उनका इस तरह का आरोप है और आपको ये भी बता दें कि खड़गे साहब 80 साल के हैं और दक्षीर भारत से आते हैं खड़गे साहब तब राष्ट्रिय अध्यक्च बने हैं जब भारतिय जनता पार्टी 75 साल से जादा उमर से जादा के लोगों को टिकट महीं दे रही है लोग सबा के दोरान भी 75 साल जिनके पूरे हो गए थे भारती जनता पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया अभी हिमाचल में जो कल सुची आई है भारती जनता पार्टी की उसमें भी भारती जनता पार्टी ने 75 साल से जादा के नेताओं को टिकट नहीं दिया और जो खड़के साव है वो 80 साल उमर की उनकी हो चुकी है और इस समय राज्य सभा में वो कॉंग्रेस के नेता थे लेकिन अध्यक्षपत का नामांकन भरने से पहले उन्होंने उस पत से त्याक पत्तर दे दिया है खड़के साव बहुत सीनियर लेडर है और बहुत ही संहर्स पूर्ड जीवन जीते हुए वो यहां तक पहुँचे हैं और 65 में कॉंग्रेस के अध्यक्ष बने हैं वैसे 75 साल आजादी के पूरे हो गए हैं अमरित महुत सहर चला है इस दोरान 42 साल तक कॉंग्रेस की बार्डो गांधी फैमली के पास रही है तैंतिस साल तक पार्टी की अध्यक्षी जो है कॉंग्रेस मतलब गांधी फैमली से अलग रही है और दूसरे दलित नेता हैं कॉंग्रेस के जिनको राष्टी अध्यक्ष बनाया गया था इससे पहले बाबु जवजीवन राम दलित नेता थे जो कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष थे और दूसरे हैं ये मल्लिका अरजुन खड़गे मल्लिका अरजुन खड़गे के बारे में भी आपको जरूर जानना चाहिए क्योंकि मल्लिका अरजुन खड़गे कैसे राजनीत में आये और राजनीत में आये तो किस तरह का उनको संघर्षों का सामना करना पड़ा मल्लिका अरजुन खड़गे के बारे में आज यहां तक पहुंचे हैं यह मैसूर राज है करनाटक राज के मैसूर का वरपट्टी गाउं है महां के वो रहने वाले थे वो जब भारत और पाकिस्तान का बटवारा नहीं हुआ था तब वो उनका वहां जन्म हुआ था और वहां निजाम की हुँकूमत हुआ करती थी जब भारत और पाकिस्तान का बटवारा हुआ उसी दोरान वहां पर हिंदू मुस्लिम दंगे हुए मतलब उनके गाउं में दंगे हुए मैसूर में दंगे हुए और उस जो उनका वरपट्टी गाउं है उस पर निजाम की सेना ने हमला कर दिया और उसी हमले में इनकी मान को आग में जला कर मार डाला गया था और उसके जो पिता थे मलिक आरजुन खड़े के वो अपने इस पांच साल के बच्चे को ले करके जंगल में चले गए थे तीन महिने तक वो जंगल में रहे और उसी जंगल में मसदूरी करते थे और मसदूरी करके जब उहां से जंगल से बाहर निकले तो उन्होंने अपने बच्चे को पढ़ाया और पढ़ा करके मलिका अर्जुन खडगे को वकालत की पढ़ाई पढ़ाई और वकील बने वकील बनने के बाद वो अपने यूनियन के लिडर बने और उसके बाद बिधायक बने उसके बाद आंध प्रदेश और करनाटक में वो मंत्री बने रहे लंबे समय तक मंत्री रहे और केंद्र सरकार में मंत्री रहे और दो बार वो यंपी रहे हैं और जो मल्लिका अरजुन खडगे के बारे में कहा जाता है कि वो गांधी परिवार के बेहत करीब हैं और इसी वज़ा से मल्लिका अरजुन खडगे को कॉंग्रेस ने असोग गहलोद के बाद दूसरे नमबर का नेता माना जिसको रास्टे परस्तावित किया हला कि कॉंग्रेस कह रही है कि ये बड़े लोकतांतरिक तरीके से चुना हुआ है और जो रास्टिय ध्यक्ष होगा वो अपने हिसाब से काम करेगा मतलब मल्लिका अरजुन खडगे भी पार्टी को अपने हिसाब से चलाएंगे लेकिन जो विपक्षी प लेगी गांधी फेमली की ही सारे निरड़े चाहे छोटे निरड़े हो या बड़े निरड़े हो वो सारे निरड़े गांधी फेमली ही लेगी क्योंकि गांधी फेमली ही एक ऐसी फेमली है जिसके नाम पर पूरे देश भर में ओट है और उस ओट को सहेजने का काम गांधी family ही करती है और दक्षिड अब वह ऐसे तो congres के जो पूरप के अध्यक्ष जदा रहे हैं इसमें जो भी गैर congres अध्यक्ष रहे हैं मनलब गैर गांदी family के गांदी family भी पूरप की है लेकिन जो दक्षिड है साउथ से अब तक ये छट पांच बार पहले भी अध्यक्ष रह चुके हैं कॉंग्रेस के पहले जो अध्यक्ष थे 1948 से 49 तक पदमनाये सीता रमय्या और 1960 से 63 तक नीलम संजीवा रिड़ी जो बाद में राश्ट्रपती भी हुए वो थे और के कामराज साउससट के अध्यक्ष रहे इस निजलिंगपा 1968 से 17 Sentinel तक रहे और 1992 से 94 के बीच में पीवी नर्सिंहाराव भी कॉंग्रेस के अध्यक्ष रहे और कॉंग्रेस के अध्यक्ष रहते हैं कि वो बाग में प्रधान मंत्री भी बने हलाकि जितने भी प्रधान मंत्री बने हैं उनमें साइद पहले वो अध्यक्ष हैं नर्सिंगा राओ कॉंग्रेस के जिनको आगे चल करके कॉंग्रेस ने प्रधान मंत्री भी बनाया एक बात कही जा रही है कि जो election हुआ है इस election के बार Congress में फूट पड़ सकती है क्योंकि थरूर चुनाव लड़े और थरूर को youth जो Congress का है वो बहुत पसंद करता है और जिस तरीके से उनके जो election एजेंट है सल्मान सोल साब जिस तरीक उन्होंने जो आरोप लगाए है पार्टी के ऊपर वो एक चिंता पैदा कर रहा है कि election में धादली का उन्होंने आरोप लगाया था तो क्या इसको लेकर के आगे जो है कोई तनाव पैदा हो सकता है पार्टी के भीकर क्या पार्टी चुकि ससी भरूर जी चुनाव हार गया हलाकि जब election चल लहा था तो वो भी अपना campaign कर रहे थे और खड़के साब भी कर रहे थे उस दौरान दोनों लोगों ने इस बात को कहा था कि ये आंतरिक चुनाव है ये परिवार का चुनाव है इसमें friendly fight हो रही है जो जीतेगा वो भी कॉंग्रेसी होगा और जो नहीं जीतेगा वो भी कॉंग्रेसी होगा एक बात और कही जा रही है कि खड़गे साब का कोई party का अपना agenda नहीं है जो कॉंग्रेस की जो अंतरी मध्यक्ष सोनिया गांधी वो जो agenda देंगी जो राहुल गांधी agenda देंगे वो ही agenda उनका agenda होगा लेकिन ये भी एक देखने वाली बात है कि कॉंग्रेस लोक्तांत्रिक तरीके से चुनाओ करने वाली सबसे बड़ी और पहली party हो गई है आगे देखिए क्या होता है खडगे सहाब गांधी फेमली के रिमोट के तौर पर काम करते हैं पार्टी में कोई food होती है ये तो समय बताएगा आज के dnm show में बस इतना ही खडगे सहाब को बहुत बहुत बधाई धन्यवाद